हलो अवरिवन तो आज हम आपके अपने इंग्लिश बाबा चैनल में सीखने वाले हैं लेटर टू एडिटर तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि लेटर राइटिंग होता क्या है लेटर कितने तरह के होते हैं तो सबसे पहले आप यह जान लो कि जो लेटर है लेटर तो कमिशनर , यह किसी ईगशा चैएगा लेटर के लिखते हैं लेटर, खिक फॉर्मल लेटर के अंदर एक बहुत बड़ा चेंज आया है CBSC के अंदर वो मैं अभी आपको बताऊँगा ठीक है अब लेटर टू एडिटर जो कि आपका आठ नंबर का आएगा उसमें दो बातें आपको दिहान रखनी है कौन कौन सी? नंबर एक अब जल्दी से देख लो कि टूटल जो मांक्स है आठ नंबर उसका डिस्टिबिशन किस तरह से है लेटर टू एडिटर में टूटल नंबर आठ नंबर का आएगा इसमें जो फॉर्मेट है वो है एक नंबर का content है चार नंबर का और expression है तीन नंबर के अब तुम कहोगे sir format तो समझ में आ गया कि सबसे पहले address फिर date फिर address फिर ये वो सब content का मतलब content का मतलब है जो body आप उसमें लिख रहे हो जो language आप लिख रहे हो वो content ठीक है और expression का मतलब है कि आप जो spelling लिख रहे हो या आप जो content जो आपने लिखा उसके अंदर grammar सही है या नहीं है जहां first form लगानी थी वहां first form आपने लगाई या नहीं लगाई जहां mean work की first form में ऐसे yes लगाना था वो आपने लगाया या नहीं लगाया ठीक है अब आता है कि भाई हम letter लिखते क्यों है letter to editor लिखते क्यों है जैसे मान के चलो आप किसी city में रहते हो और तो वहां की सडकें बहुत जादा खराब हैं बारिश वगयरा सही पूरी सडकें सडकें खराब हो जाती है जैसा कि आपको यहां पर figure में दिखाई दे रहा है तो आपको हो सकता है एक question आ जाए कि भई एक letter to editor लिखो और उसमें ये दिखाओ कि आपके शहर में बहुत जाद रहते रहते हैं उसके बारे में हो सकता है या हो सकता है डौरी सिस्टम के बारे में दहेज प्रथा के बारे में कि ये प्रथा बढ़ रही है ये है वो है तो इस तरह की कोई भी problem ये मैंने 4-5 examples आपको दे दिए इस तरह की कोई भी problem वो आपको exam में दे देगा और आपको क् ओने होना है में प्शाइब किसको इडिक सबुएwieडर क्युआ है और यहां लेके जो roads वगरा हैं वो बहुत ज़्यादा खराब है तो आपको ये सारी बात है किसमें डालनी अपने letter में लानी है its effects on the daily life of citizens और उस खराब road की वज़े से क्या effects असर पढ़ रहा है वहां के लोगों पे and the reluctance of the authorities जो authority है consent authority है उनकी क्या कमी है for taking the appropriate action ठीक है तो question समझ में आगा इस तरह का कोई भी question आ सकता है जिसमें आपको letter लिखना होगा editor को और वो सारी problems जालनी होगी और उसमें आप फिर request करोगा authority से कि वह इससे देखें और action ले अब आगे बनने से पहले इसका format समझ लो जब भी कोई letter to editor ही नहीं कोई भी formal letter आए तो आपको ये काम करना है सबसे पहले आपको लिखना है sender's address तुम कहोगे sir sender's address क्या है sender's address है जो लिख रहा है ठीक है उसमें देदेगा you are लखन, oblique, meana ठीक है तो तुम sender address कौन है? sender कौन है? लखन है फिर उसके बाद आप लिखोगे date फिर उसके बाद receiver address अगर मैं letter to editor की बात करूँ तो letter को receive कौन करेगा? obviously you are writing to editor अगर तुम principal को लिख रहे हो तो receiver address principal का है अब देखो यह है सबसे बड़ा change salutation उपर है और subject नीचे है जी हाँ अगर मैं दो साल पहले तक बात करूँ तो subject उपर आता था और salutation नीचे जो लोग नहीं समझ पार है salutation का मतलब होता है dear sir या dear madam कुछ इस तरह से जो आप लिखते हो ठीक है? और subject क्या होता है? जैसे for example अ बाद में आप complimentary closing करते हो yours faithfully yours truly इस तरह से आप खतम करते हो अब आप कहोगे sir ये जो आपने पूरा letter लिखा हुआ है ये तो हमें दिखी नहीं रहा इतना छोटा छोटा क्यों लिखा हुआ है? देखो यहाँ अभी मैं आपको पूरा अच्छे से समझा हुआ नीचे मैंने बड़ा बड़ा लिखा हुआ है पर यहाँ मैं इसलिए आप आपको एक चीज सिखाना चाहता था देखो अगर आप left side में देख रहे हो तो पूरा का पूरा जो letter है देखो एक सीद में है देख रहा है पूरा vertical एक ही सीद में ऐसा नहीं है left side से कुछ word आगे है कुछ पीछे है so you have to pay attention while writing your letter in the cbsc exam दूसरा कुछ बच्चे क्या करते हैं cbsc में एक्जाम में लिखते हुए letter को नीचे से शुरू करेंगे किसी page के कोशिश करना कि letter को आप fresh pages शुरू करो एक नई page से शुरू करो ताकि उपर ही address वगरा date वगरा salutation or subject उसे examiner को check करते हुए दिखे ताकि आपको 8 में से 8 marks मिल सके ठीक है तो चलो यार शुरू आत करते हैं अब इसकी देंकर सबसे पहले मैंने address डाला हुआ cri यहाँ aleat दूरू सबसे बाद मैंने line छोड़ी होई है फिर मैंने date डाली होई है फिर उसके बाद मैंने receiver का signatories डाला हुआ है फिर उसके बाद एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कोई भी एड्रेस जब आप लिखोगे तो जादा से जादा आप तीन लाइन यूज़ कर सकते हो जैसे मैंने यहाँ पर दो लाइन यूज़ करी हैं चीक है कभी आप छे लाइन में घुसा दो नहीं बस मैक्स मैक्स टू मैक्स थ्री ला जैसे 11 माई जनवरी फर्वरी मार्च अपरेल माई तो 11-5-2020 या 11-5-2020 गलत हो जाएगी डेट या तो लिख देना में 11-2020 या ऐसे लिख देना 11-2020 समझ में आ रही है दो एक एक बात आपको समझा के चल रहा हूं एड्रेस कितने लाइन में जाना चाहिए कहा लाइन छोड़ है डेट कैसे लिखनी है अब देखो इसके बाद क्या था हमारा रिसीवर सा अड्रस आना था यहां मैंने लिख दिया रिसीवर कौन है भाई साब एडिटर अब देखो जिसको भी आप लिख रहे हो उसका डेजिगनेशन लिख दो डेजिगनेशन समझते हो जो आदमी जिस सब्जेक्ट पहले लिख दिया और सेलिटेशन बाद में लिख दिया तो कुछ गलत हो जाएगा या क्या मेरे नंबर कटेंगे देखो यार आपके नंबर तो नहीं कटेंगे लेकिन कहीं ना कहीं अब आप मान के चलो जब आप लेटेस्ट वर्जन यूज़ करते हो किसी फ सब्जेक्ट लिख दिया हमने बैड कंडिशन आप दरोड अब यार कुछ बचे जब सब्जेक्ट लिखते हैं तो भाई सब्जेक्ट लिखते हैं सब्जेक्ट हमेशा एक लाइन के अंदर खतम हो जाना चाहिए नंबर एक बात दूसरी बात यह याद रखना देखो में वाला जिसको आपने लेटर लिखा है उसे सब्जेक्ट देखते ही में चीज जो है में फॉर्मेट जो है इसका लेटर का समझ में आ जाए कि किस बारे में जैसे याद करो जो हम छोटे थे तो हम लिखते थे ना सिकलीव एप्लिकेशन तो बस सब्जेक्ट में वहाँ प एडिटर कोई भी जिसमें कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो देखर आप अगर ध्यान दे रहे होगे तो मैंने शुरुआत की कुछ लाएं रेड में लिखी है तो तुम शोच रहे होगे कि रेड में क्यों लिखी है थूदा कॉलम आफ यॉर एस्टीम निउस पेपर आई आपके थूदा कॉलम ओफ यॉर एस्टीम निउस पेपर आपके निउस पेपर के माध्यम से आई वूड लाइक टू ड्रो मैं ध्यान आकरसित करना चाहता हूँ ड्रो दी अटेंशन ऑफ कंसर्ण अथॉर्टीज का तूवर्ज दा किसकी तरफ अब जो जैसे हमारे इस वा समझ में आ रहा है अब इसके बाद क्या करना है जो भी प्रॉब्लम उसने दी हुई है उसके बारे में एक दो पैराग्राफ अपनी तरफ से बना के लिख दो वहीं से हिंट उठा के जैसे इसने क्या कहा इसने कहा कि सड़कें खराब हैं तो हमने उठा ली सिटी हमने कहा सि सब्सक्राइब करना है जो शहर के निवासी है उन वो उनके रोज मर्रा में एक्सिडेंट हो रहे हैं दा रोट्स आर फुल आफ पॉर्ट होल्स और जो सड़कें हैं वो भरी पड़ी हैं किससे पॉर्ट होल्स मतलब गढ़्ड्यों से भरी पड़ी हैं स्लाइट रं मेंग्स दा रोट्स फ्लाड्डिडड दमस्मैसी थोड़ी सी बारिस से ही जो पूरे रोड्स हैं वो पूरे था मतलब पानी पानी से हो जातें और गंदे हो जाते मैंसी का मतलब school going students face a lot of problem in reaching school at time because of all this और जो भी बच्चे स्कूल जाने वाले हैं क्योंकि स्कूल का तो एक timing होता है साड़े साथ 8 वो लेट हो जाते हैं इन सब वजह से ठीक है तो देख लिए आपने हमने opening करी वो red line से जो मैंने आपको बता दिया कि भाई वो तो रट लेना उसके बाद जो भी problem है उसके बारे में थोड़ा सा लिख देना अब फिर से मैं आपको इस matter को जो मैं आपको डाल रहा हूँ newspaper में publish कर देते हो ताकि जो concerned authorities हैं जो officer हैं जो लोग हैं वो इस matter की तह तक जाएं and some measures will be adopted ताकि कुछ action लिया जाए to improve the conditions of the road road की conditions को improve करने के लिए तो देखो यहाँ पर मैंने बताए ये वाली red lines और ये वाली grey lines ये दोनों lines लगबग हर letter में as it is यूज होँगी और बीच में थोड़ा सा आपको बनाना पड़ेगा अब thank you yours faithfully xyz अगर उसने कोई नाम दिया हो उसने दिया हो you are among you are meana तो तो लिख देना अमन मीना whatever अगर उसने ना दिया हो तो लिख देना xyz और इस तरह से खतम कर देना अब हो सकता है तुम्हारे दिमाग में ये सवाल आ रहा हो कि sir yours faithfully की जगए yours obediently कर दे हम तो छोटे प ठीक है तो यहां पर ये जो letter to editor है ये खतम हो जाता है I hope कि आपको ये video बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और जो भी tricks मैंने आपको बताई है ये पूरे के पूरे आपको 8 number दिलवाएगी ये मेरा वादा है आपसे अगर आप एक एक step follow करते हो ठीक है English Baba channel पर पहली बार हो तो यार channel को सब्सक्राइब कर लेना और मुझसे contact करना चाहते हो तो 80590-42145 ये मेरा number है मुझसे आप WhatsApp पे भी contact कर सकते हो जब भी आप कोई भी content search करते हो physics, chemistry, bio, math, science, कुछ भी तो आप chapter का नाम लिखके by English Baba लिखा करो जैसे आपको letter चाहिए तो आप लिखना letter by English Baba letter to editor च चाहिए तो लिखना letter to God by English Baba letter to God के question answer चाहिए तो लिखना letter to God question answer by English Baba bio का chapter 1 है life process अगर वो चाहिए तो लिखना life process by English Baba इस तरह से आपको सारे topic मिल जाएंगे आपको झाहिए तो अपको जाएंगे